जय श्री श्याम सभी श्याम प्रेमियों को G-TRACK bhakti चैनल से मैं प्रकाश GADHWAL चैनल में आप सबका हार्दिक हार्दिक स्वागत। दोस्तों, अब तक मैंने श्याम प्रेमियों के खाटू श्याम जी के वीडियो लगाए। आज मेरे कई मित्रों का, कई दोस्तों का, कई श्याम प्रेमियों के और मेरे गुरुजनों के आग्रह पर मैं आज ये कोरोना वायरस के लेकर ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। शायद आपको पसंद आ जाए। तो दोस्तों, ये कोरोना वायरस की हकीकत को लेकर ये वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ। अगर आपको पसंद आए तो इसको शेयर ज़रूर करना। जी हाँ दोस्तों, corona virus, corona virus एक ऐसा घमंडी किस्म का और अकड़ू किस्म का वायरस है जो कि आपके पास ऐसे ही नहीं आएगा, आपके घर ऐसे ही नहीं आने वाला जब तक कि आप इसे लेने खुद बाहर नहीं जाओगे। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही घमंडी किस्म का वायरस है और इसमें इतनी अकड़ भरी हुई है, अगर आपने इससे पांच कदम दूरी से भी बात की तब भी ये आपके पास नहीं आएगा। ये एक बहुत ही अकड़ू किस्म का वायरस है, बहुत ही घमंडी किस्म का वायरस है। जब तक कि आप इससे हाथ नहीं मिलाओगे ये आपके पास नहीं आएगा। जब तक कि आप इसे जाके गले नहीं लगाओगे ये आपके पास नहीं आने वाला। इसमें इतनी अकड़ भरी हुई है, इतना घमंड है कि ये आपके पास ऐसे ही नहीं आने वाला। दोस्तों, ये वायरस इतना अकड़ू किस्म का वायरस है कि चलकर आपके घर पे नहीं आएगा जब तक कि आप घर के बाहर नहीं जाओगे इसको लेने, जब तक ये आपके घर पे बिल्कुल भी नहीं आएगा। दोस्तों, हमारे देश की परंपरा है अतिथि देवो भव, और इसलिए हम अतिथि को लेने के लिए घर के बाहर चले जाते हैं और उसको मान सम्मान आदर देकर उसको हमारे घर में प्रवेश करते हैं। लेकिन दोस्तों, ये वायरस कोई अतिथि नहीं है, ये एक प्रकार का खूंखार राक्षस है। अगर ये एक बार हमारे घर में प्रवेश कर गया, हमारे शरीर में प्रवेश कर गया, तो ये हमारे शरीर में घुसकर हमारी कोशिकाओं पे राज करेगा और हमारे शरीर को अंदर से खोखला कर देगा। जिस प्रकार अंग्रेजों ने हजारों साल हमारे देश के अंदर प्रवेश करके हमारे देश को बिल्कुल खोखला बना दिया, उसी प्रकार ये वायरस भी एक खूंखार और दरिंदगी भरा वायरस है। ये एक बार हमारे शरीर में प्रवेश कर गया तो उसके बाद हमारी भी नहीं चलेगी। ये कहेगा छींक तो आपको छींकना पड़ेगा, ये कहेगा कि खांस तो आपको खांसना पड़ेगा, ये कहेगा कि अब लेट जा, तेरा टाइम हो गया, तो आपको लेटना पड़ेगा। आपको कहेगा कि एकांत में जा तो एकांत में जाना पड़ेगा। और जिस समय इसने आखिरी वक्त आखिरी शब्द कह दिए कि जा तेरा टाइम खत्म, अब जा तू ऊपर जा, तो ये आपको ऊपर भेजकर ही चैन लेगा। इसलिए दोस्तों, ऐसे घमंडी राक्षस, ऐसे घमंडी वायरस को क्या आप अपने घर में आने देंगे? और फिर भी मैं एक बात कहता हूं दोस्तों, जो भी पुण्य आत्माएँ हैं, धन्य आत्माएँ हैं, देश के सपूत हैं, जो ऐसे खूंखार घमंडी राक्षस को लेने के लिए घर के बाहर जा रहे हैं, उनको मेरा नमन है, क्योंकि उनसे बड़ी आत्माएँ इस देश में कोई और नहीं। उनको प्रणाम है, ऐसी माताओं को प्रणाम है जिनको ऐसे सपूतों को जन्म दिया। नमन है ऐसी माताओं को जिन्होंने ऐसे सपूतों को जन्म दिया, जो अतिथि देव पद्धति को निभाते हुए खूंखार घमंडी किस्म के, अकड़ू किस्म के वायरस कोरोना को लेने, उससे हाथ मिलाने, घर के बाहर निकलकर उसे गले लगाकर उसको घर लेकर आ रहे हैं। तो ऐसे वीरों को हम नमन करते हैं, क्योंकि वो वीर एक दिन शहीद होने वाले हैं। वह नहीं जानते उनका नाम इतिहास में लिखने वाला है, क्योंकि ये वो खूंखार वायरस है जो आपके घर में आकर आपको एक दिन शहीद करने वाला है। और वो लोग भी शहीद होने वाले हैं इस वायरस से जिन्होंने इसमें अपनी भूमिका नहीं निभाई। उनका दोष सिर्फ इतना है कि वह उन वीरों के भाई हैं, चाचा हैं, ताऊ है या पड़ोसी हैं। दोस्तों, बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि ऐसे वीरों से भी सावधान रहें जो घर के बाहर जाकर हमारे परंपरा को निभाते हुए, कोरोना से हाथ मिलाते हुए, उसे गले लगाते हुए, उसे आदर सत्कार के साथ उसे अपने घर में लेकर आ रहे हैं और अपने जिस्म पे राज करने के लिए उन्हें आग्रह कर रहे हैं, और साथ ही साथ अपने बच्चों का, अपनी बीवी का, अपनी माता का और अपने पड़ोसियों का, इनको भी वो शहीद करने के लिए तुल्य हो चुके हैं। तो नमन है ऐसे वीरों को जो ये काम कर रहे हैं। दोस्तों, ऐसे वीरों से बचो जो अभी भी इस बात को समझ नहीं पा रहे हैं कि कोरोना एक बहुत ही घातक बीमारी है। इससे बचने के लिए सिर्फ हमारे पास केवल और केवल बचाव ही है। भीड़ से अलग रहें, सुरक्षित रहें। अगर हम घर के बाहर नहीं जाएंगे तो ये वायरस हमारे घर पे दस्तक देने बिल्कुल भी नहीं आएगा। इसलिए मैं एक बार फिर आपसे आग्रह करता हूं, मोदी जी ने भी आपसे यही आग्रह किया जो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने सिर्फ एक ही बात कही कि ये आपके घर नहीं आएगा जब तक आप इसे लेने घर के बाहर नहीं जाओगे।
ये जब तक आपके पास नहीं आएगा, जब तक आप इसे लेने बाहर नहीं जाओगे, जब तक कि आप इससे हाथ मिला के दोस्ती नहीं करोगे, ये आपसे दोस्ती नहीं करेगा। दोस्तों, आज का ये वीडियो मैंने कोरोना को लेकर बनाया है। इसमें हमारे रिसर्चों ने इतनी ही जानकारी प्राप्त की कि ये एक ऐसा वायरस है जो कि इंसान को इंसान से मिलने के बाद ही उस तक पहुंच पाएगा। अगर हम घर में रहकर इस वायरस की केयरिंग करेंगे, इस वायरस का असर अभी तक जो वैज्ञानिकों ने मालूम किया वो यह है कि 6 से 8 दिन में इसका असर पता चल जाता है। अभी हमारे राजस्थान जयपुर में भी लॉकडाउन किया गया है ताकि आप एक दूसरे से ना मिलें। लॉकडाउन का मतलब है कि 6 से 8 दिन के अंदर ये वायरस एक्टिव होकर आपको अपने लक्षण बता देगा कि आपके अंदर कहीं कोरोना के लक्षण तो नहीं है। आपको खुशी होगी 6 से 8 दिन के अंदर अगर आपको बुखार नहीं आता, खांसी नहीं आती, छींकें नहीं आती, तो आप समझिए कि आप सुरक्षित हैं। और जिस किसी को आती है तो उसको भी पता चल जाता है कि कोरोना वायरस मेरे अंदर आ चुका है, ताकि मैं भी इसका बचाव लेने के लिए हॉस्पिटल जा सकूं। दोस्तों, बचाव ही सुरक्षा है। इससे बड़ी सुरक्षा अभी तक इस बीमारी का कोई इलाज नहीं ढूंढ पाए। बड़े-बड़े साइंटिस्ट अभी तक इसकी खोज में लगे हुए हैं। अभी तक हमको सिर्फ यही बताया जा रहा है कि आपके लिए बचाव ही सुरक्षा है। तो बचाव करने के लिए फिर मैं आपको एक बार फिर से कहता हूं कि आप घरों से बाहर ना निकलें। जो सरकार ने हिदायतें दी है कि घर में रहकर ही 6 से 8 दिन, 10 दिन आप इसका पालन करें, ताकि अगर किसी को कोरोना से संक्रमित पाया गया तो उसको भी पता चल जाएगा। इससे दो फायदे हैं। पहला फ़ायदा तो यह है कि ये वायरस जिसको भी लगा है 6 से 8 दिन में उसको पता चल जाएगा। वो सिर्फ एक फैमिली तक ही फैल पाएगा, जिस घर में वो रह रहा है उसी घर में वो फैल पाएगा, उससे पूरा देश बचाव में रहेगा। दूसरा, जो लोग घर के बाहर नहीं निकल रहे हैं, जिस घर में संक्रमित वायरस जो फैला है वह उस तक नहीं पहुंच पाएगा। जय श्री श्याम। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी और अगर इसमें आपको लगता है कि कोई ज्ञानवर्धक चीज़ है, ज्ञानवर्धक बातें हैं, तो इसको शेयर ज़रूर करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं। यही हमारा उद्देश्य है आज का। जय श्री श्याम, राधे राधे।